नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ई विद्या चैनल नंबर सेवन पर। मैं हूं देवेंद्र त्रिपाठी। आज के इस पाठ में, आज के सत्र में क्लास सेवन के स्टूडेंट्स सीखने वाले हैं Algebraic Expressions के बारे में, और इस विषय पर, इस मुद्दे पर, इस टॉपिक पर बात करने के लिए हमारे साथ जुड़े हैं आज के एक्सपर्ट, अ, साजिन केसी, जो कि स्पेशल एजुकेटर हैं सक्षम स्कूल नोएडा में, और, अ, विशेष आवश्यकता वाले बच्चों और छात्रों को इस पाठ को समझाने के लिए हमारे साथ जुड़े हैं interpreter, sign language interpreter Nirbhay Kumar Mal. हम दोनों मेहमानों का बहुत-बहुत स्वागत करते हैं।
नमस्ते।
और हम आगे बढ़े इससे पहले आपको बता दें कि आप हमें डीटीएच के साथ-साथ यूट्यूब चैनल पर भी देख सकते हैं, जो कि हमारा ऑफिशियल चैनल नंबर है, नाम है U N C E R T official. और साथ ही साथ आप अपनी प्रतिक्रियाएं, आपके मन में कुछ प्रश्न हैं इस विषय से जुड़े तो आप हम तक पोस्ट कर सकते हैं चैट बॉक्स में। इसके साथ टेलीफोन नंबर है जो हमें आ-, हम आपको बता देते हैं, और इस माध्यम से भी आप अपनी क्वेरीज, अपने प्रतिक्रियाएं हम तक पोस्ट कर सकते हैं, जो कि double eight double zero double four zero double five nine. इसके साथ साथ ईमेल एड्रेस भी आपको जानना होगा, जो कि है D T H dot class seven at S C I E T dot N I C dot I N. तो इन माध्यमों से आप अपनी प्रतिक्रियाएं या अपनी क्वेरीज हम तक पोस्ट कर सकते हैं। हमारे एक्सपर्ट जो यहाँ स्टूडियो में मौजूद हैं आपकी क्वेरीज को एड्रेस करने की कोशिश करेंगे। और आगे बढ़ें इससे पहले एक इंपॉर्टेंट सूचना, इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट आप सभी के लिए। आप जानते हैं कि जी ट्वेंटी की अध्यक्षता भारत कर रहा है, सो इससे से जुड़ी है अनाउंसमेंट आज की। We are proud that India assumed the G twenty presidency and will convene the G twenty leaders summit for the first time in the country in twenty twenty three. A nation deeply committed to democracy and multilateralism, India's G twenty presidency would be a watershed moment in her history as it seeks to play an impor- important role by finding pragmatic global solutions for the well-being of all, and in doing so manifest the true spirit of Vasudhaiva Kutumbakam, or the world is one family. और आगे बढ़ें और सत्र में शुरुआत करें इसी जो टॉपिक है इसी से जुड़े हुए पहले प्रश्न से। तो सर, सबसे पहले मैं प्रश्न यही पूछना चाहूँगा कि Algebraic Expressions क्या हैं और ये बच्चों को, छात्रों को क्यों सीखना ज़रूरी है?
जी, ये आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा है।
जी।
हमें कोई भी मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट समझाने से पहले उसके इम्पोर्टेंस और रेलेवेंस के बारे में क्लास में डिस्कस करना चाहिए, जिससे कि क्लास का एंगेजमेंट और पार्टिसिपेशन भी बढ़ता है। हम हमेशा सोचते रहते हैं कि ये टॉपिक हमारे रियल लाइफ में कहाँ यूज़ होता है, तो उसके बारे में जानते हैं। आज का हमारा टॉपिक है Algebraic Expressions। तो काफ़ी सारे टॉपिक्स पे हम आज वर्क करेंगे। सबसे पहले इम्पोर्टेंस से ही शुरू करते हैं।
जो कि है algebra is the branch of mathematics where we use letters and symbols to represent things that we don't know. Example, unknown quantity of an item. Algebra वो ब्रांच ऑफ मैथमेटिक्स है जहाँ पर हम लेटर्स और सिंबल्स का यूज़ करते हैं to represent things that we don't know, जैसे कोई अननोन क्वांटिटी को रिप्रेजेंट करने के लिए। It is also used as a logical tool in the field of engineering, physics and computer science. हम इसको लॉजिकल टूल की तरह यूज़ करते हैं इंजीनियरिंग में, फिजिक्स में और कंप्यूटर साइंस में। दो स्पेसिफिक डोमेन्स के बारे में आज मैं डिस्कस करूंगा। फर्स्ट है computer science and artificial intelligence, जहां पर अलजेब्रा का यूज़ बहुत एक्सटेंसिवली होता है। एग्जाम्पल के तौर पर जो आपके ड्राइवरलेस कार्स हैं और जो ड्राइवरलेस कोचेज़ हैं मेट्रो के, उसमें हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज़ करते हैं। Algebraic Expressions का यूज़ करके सिस्टम डिटरमिन करता है कि कब मुझे एक्सेलरेट करना है, कब मुझे स्टॉप करना है। ऐसे ही हम मेडिसिन में भी इसका यूटिलाइज करते हैं, यूज़ करते हैं। डॉक्टर्स पेशेंट की कंडीशन और रिक्वायरमेंट्स को ध्यान में रखते हुए डोसेज डिसाइड करते हैं किस पेशेंट को कितना डोसेज एडमिनिस्टर करना है। अब क्योंकि हम इसके इम्पोर्टेंस को समझ गए हैं तो हम अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं और पहले कॉन्सेप्ट को अच्छी तरह समझते हैं कि हाउ आर एक्सप्रेशंस फॉर्म्ड। इसको समझाने के लिए हम बच्चों को क्लास में दो एक्सप्रेशंस प्रेजेंट करेंगे। फर्स्ट है फोर प्लस फाइव और सेकंड है आपका टू ए प्लस थ्री। ये दोनों एक्सप्रेशंस हम बच्चों को देने के बाद बच्चों से कहेंगे कि आपको इन दोनों एक्सप्रेशंस को बहुत केयरफुली स्टडी करना है और हमें बताना है कि कौन सा एक्सप्रेशन आपको लगता है Algebraic Expression है, और साथ-साथ ये भी बताना है कि क्यों वो आपको लगता है कि वो एक Algebraic Expression होगा। तो बच्चे इन दोनों इक्वेशंस को स्टडी करेंगे, हम उन्हें थोड़ा सा टाइम देंगे और उसके बाद एक-एक करके उनके आंसर्स सुनेंगे और उनके रीजंस भी सुनेंगे। तो आप देखेंगे कि बच्चे धीरे-धीरे आपको बता रहे हैं कि फर्स्ट वाला जो एक्सप्रेशन है उसमें सिर्फ नंबर्स हैं और सेकंड वाला जो एक्सप्रेशन है उसमें नंबर्स भी हैं और अल्फ़ाबेट्स भी हैं। हम उन्हें एनकरेज करते हुए आंसर की तरफ ले जाएंगे और कहेंगे आपने ठीक कहा कि फर्स्ट वाला जो एक्सप्रेशन है उसमें सिर्फ हमने नंबर्स का यूज़ किया है जिसको हम कॉन्स्टेंट्स कहते हैं, वो एक न्यूमेरिकल एक्सप्रेशन है, और जो सेकंड वाला एक्सप्रेशन है हमारा टू ए प्लस थ्री जिसमें हमने नंबर्स और अल्फ़ाबेट्स दोनों का यूज़ किया है, वो एक Algebraic Expression है। और जो नंबर्स होते हैं उनको हम Algebraic Expression के कॉन्टेक्स्ट में कॉन्स्टेंट्स कहते हैं और जो अल्फ़ाबेट्स होते हैं हम उन्हें वेरिएबल्स के नाम से जानते हैं।
जैसे ही बच्चे ये कॉन्सेप्ट की फॉर्म को समझने लगे, हम नेक्स्ट फॉर्मली उनको डिफाइन करेंगे कि कौन-कौन सी टर्म्स इसमें यूज़ होती हैं। पहला टर्म है variables. Variables are symbols, often letters, that denote different values in various situations. In simple terms, it is a symbol used to denote an unknown value. Examples आपके जो अल्फ़ाबेट्स हैं A, B, C, X, Y and Z. अब कॉन्स्टेंट्स क्या होते हैं? Constants are used to denote a fixed numerical value. In simple terms, it is a fixed number. Examples हैं आपके 1, 2, 3, 4 और कोई भी नंबर। अब देखते हैं Algebraic Expressions को हम फॉर्मली कैसे डिफाइन करते हैं। Algebraic Expressions are formed by combining variables and constants. जब हम वेरिएबल्स और कॉन्स्टेंट्स को कंबाइन करते हैं तो हमें Algebraic Expressions मिलते हैं, जैसा हमने लास्ट स्लाइड में देखा था। We use the operations of addition, subtraction, multiplication and division on the variables and constants to form expressions. हम एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन जब वेरिएबल्स और कॉन्स्टेंट्स पे परफॉर्म करते हैं तो हमें Algebraic Expressions मिलते हैं। एग्जाम्पल्स हैं six a minus three and four x y plus seven.
Okay sir, आगे बढ़ें और अगर अपने स्टूडेंट्स के लिए जो ये सत्र देख रहे हैं उनके लिए मैं आपसे एक सवाल करूं कि एक्सप्रेशंस को फ्रेम करने के लिए क्या कोई एक तरीका है, कोई एक आसान तरीका है, फार्मूला है जो आप सजेस्ट कर सकें स्टूडेंट्स को, ताकि वो एक्सप्रेशंस को फ्रेम करना सीख जाएं और एक्सप्रेशन से जुड़ी जो एल्जेब्रिक मैथमेटिक्स है उसको आसानी से समझ सकें वो?
जी, आपने ठीक कहा। अगर इस कॉन्सेप्ट को हम चाहते हैं बच्चों के मन में सेट करना तो हम एक छोटा सा एक्टिविटी या गेम करा सकते हैं जो मैं अभी आपके साथ खेल के समझाने की कोशिश करूंगा।
जी। जी।
तो गेम का पहला स्टेप है, आपको मुझे एक नंबर सेलेक्ट करना है 1 और 10 के बीच में, लेकिन वो नंबर प्लीज़ मुझे बताना नहीं है। आप एक नंबर सेलेक्ट कर लीजिए 1 और 10 के बीच में।
जी।
कर लिया आपने?
जी।
नेक्स्ट आप उस नंबर में 2 से मल्टीप्लाई कर दीजिए।
ओके, ठीक है।
हो गया। अब जो आपका आंसर आया है उसमें आप 10 को ऐड कर दीजिए।
ओके।
हो गया।
हम्म।
अब जो आपका 10 ऐड करके आंसर आया था वो प्लीज़ आप मुझे बता दीजिए।
16।
16। अब आप मुझे 5 सेकेंड्स दीजिए, मैं आपको आंसर बता देता हूँ कि आपने कौन सा नंबर सेलेक्ट किया था।
आपने थ्री नंबर सेलेक्ट किया था।
बिल्कुल सही कहा आपने सर।
वेरी गुड। तो आपने देखा ये छोटा सा एक्टिविटी है जिसमें हमने Algebraic Expressions का यूज़ करके ये डिटरमिन कर पाए कि आपने कौन सा नंबर सेलेक्ट किया था।
जी। तो इस तरह की एक्टिविटीज़ कैसे बच्चे कर सकते हैं आसानी से, उनको और समझाइए कि जब वो अ, किस तरह से से आपने सॉल्व किया, ये फार्मूला आप उनको बताइए कि अगर बच्चे आपस में इस तरह की एक्टिविटी में इन्वॉल्व होते हैं, कोई बच्चा एक नंबर सेलेक्ट करता है लेकिन दूसरों को बताता नहीं है, फिर उसमें वो आ, आ, दो से उसको मल्टीप्लाई करता है, टेन उसमें ऐड करता है, तो उसको कैसे सॉल्व करता है दूसरा बच्चा, ये आप एक बार बताएँ बच्चों को।
करेक्ट, करेक्ट जी। अब मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे जैसे आप मैं आपसे क्वेश्चंस बोल रहा था वैसे वैसे साथ साथ मैं एक्सप्रेशंस फॉर्म कर रहा था।
जी।
तो जैसा कि हमें पता है Algebraic Expressions क्या होते हैं, जब हम कोई अननोन को डिनोट करने के लिए यूज़ करते हैं, तो मैंने आपको कहा था कोई एक नंबर सेलेक्ट करिए और मुझे मत बताइए, वो मेरे लिए अननोन था, तो उसको मैंने डिनोट किया एन से, उसको मैंने सपोज कर लिया कि वो नंबर एन है।
जी। ठीक है।
उसके बाद मैंने आपसे उसको टू से मल्टीप्लाई कराया, तो साथ साथ मैं इक्वेशन बना रहा था। फिर नेक्स्ट स्टेप में मैंने आपसे कहा कि उसमें प्लस टेन ऐड कर दीजिए, तो साथ साथ मैंने इक्वेशन में लिखा और उसके बाद फिर मैंने आपसे पूछा कि फाइनल जो आपका रिजल्ट आया, आंसर क्या आया वो मुझे बता दीजिए, तो आपने मुझे बताया सिक्सटीन आया।
जी।
तो करस्पॉन्डिंग एक इक्वेशन मेरे पास बन के आ गया था two n plus ten is equal to sixteen. इस एल्जेब्राइक इक्वेशन को सॉल्व करके मैंने आपका आंसर पता लगाया था कि जो अननोन एन था वो आपका थ्री था। अब इसी एक्टिविटी को हम क्या करेंगे, बच्चों को बोलेंगे कि पेयर्स में आप इसको करने की कोशिश करें।
जी।
एक बच्चा पहले सेलेक्ट करेगा नंबर, दूसरा बच्चा उसको कंडीशंस बताएगा और वो आपस में खेलेंगे, तो उससे क्या होता है, पीयर टू पीयर लर्निंग भी होता है, साथ साथ एंगेजमेंट भी होता है, और जो कॉन्सेप्ट क्लैरिटी बच्चों के अंदर आता है वो आप देखेंगे बहुत डिफरेंट होता है।
जी। और आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। और अगला प्रश्न अगर मैं सर से पूछूँ जो कि इसी सब्जेक्ट से, इसी टॉपिक से जुड़ा हुआ है, तो Algebraic Expressions के बारे में, can you show us the tactical diagram of the concept map that you have prepared?
जी, अब हम नेक्स्ट टॉपिक की तरफ आ रहे हैं जिसमें हम एक टैक्टाइल मैप का भी यूज़ करेंगे। पहले मैं आपको स्लाइड का यूज़ करके कॉन्सेप्ट समझा देता हूँ, फिर मैं जल्दी से आपको टैक्टाइल मैप के बारे में भी बता दूंगा। तो टॉपिक हमारा कॉन्सेप्ट है कंपोनेंट्स ऑफ एन एक्सप्रेशन, यानी एक्सप्रेशन के कंपोनेंट्स क्या-क्या होते हैं। तो इसको समझने के लिए हमने क्या किया है, एक एक्सप्रेशन लिया है four x square minus three x y, ये सिंपल एक एक्सप्रेशन है। उसके बाद हमने उसको दो पार्ट्स में ब्रेक किया है जो कि है फोर एक्स स्क्वायर और माइनस थ्री एक्स वाई। इन्हीं दो पार्ट्स को, इन्हीं दो कंपोनेंट्स को हम टर्म्स के नाम से जानते हैं। उसके बाद हमने फोर एक्स स्क्वायर को अपने इंडिविजुअल कंपोनेंट्स में ब्रेक किया है, फोर एक्स एंड एक्स। ऐसे ही हमने माइनस थ्री एक्स वाई को उसके इंडिविजुअल कंपोनेंट्स में ब्रेक किया है, minus three x and y.
ये जो फोर एक्स और एक्स है, ऐसी minus three x and y हमारा निकल के आया है, इन्हीं को हम फैक्टर्स कहते हैं। फैक्टर्स दो तरह के होते हैं, न्यूमेरिकल फैक्टर्स जिनको हम कोएफिशिएंट्स कहते हैं और एल्जेब्राइक फैक्टर्स जिसमें अल्फ़ाबेट्स आते हैं। तो फोर जो है आपका न्यूमेरिकल फैक्टर है और एक्स और वाई जो इधर आए हैं वो आपके एल्जेब्राइक फैक्टर्स हैं। अब इसी डायग्राम को जब हम इंक्लूजन की बात करते हैं तो क्लासरूम में समझाने के लिए हम एक टैक्टाइल डायग्राम बना सकते हैं जो कि हम सिंपल घर पे अपने आप बना सकते हैं। इसी डायग्राम को हमने टैक्टाइल फॉर्म में अडेप्ट किया है। तो हमने इसको टैक्टाइल फॉर्म बनाने के लिए एक बाउंड्री बनाया है थ्रेड का यूज़ करके। बच्चे पेज को ओरिएंट कर पाएँ उसके लिए हमने एक टॉप में मार्क बनाया है, एक एरो मार्क बनाया है जिससे बच्चे को पता लगे कि पेज कैसे ओरिएंट करना है। उसके बाद हमने एक्सप्रेशंस को लिखने के लिए नेमेथ ब्रेल कोड का यूज़ किया है और ऐसे ही हमने टॉपिक को लिखने के लिए सिंपल ग्रेड वन ब्रेल का यूज़ किया है। इसमें भी आप देखेंगे तो जो लेवल्स हमने बात की थी, एक्सप्रेशंस को टर्म्स में तोड़ना और टर्म्स को फैक्टर्स में तोड़ना, वो हमने डायग्राम के थ्रू शो किया है। तो टर्म्स को डिनोट करने के लिए हमने टैक्टाइल मार्किंग जो है थ्री डी ग्लू से बनाया है। उसके बाद फैक्टर्स को डिनोट करने के लिए जो मार्किंग्स हमने बनाई है उसके लिए हमने एक थ्रेड यूज़ किया है। साथ ही साथ हमने सभी वेरिएबल्स का जो फैक्टर्स निकल के आए हैं उनकी ब्रेल मार्किंग्स भी दी हैं। साथ ही साथ एक की भी दिया गया है जिससे बच्चे इसको टच के माध्यम से पढ़ के समझ सकते हैं कि कौन सी चीज़ क्या डिनोट करती है। अब इससे बच्चा समझ पाएगा ये जो ब्रेकअप है कि एक्सप्रेशन हमारा टर्म से मिलकर बनता है और टर्म्स जो होते हैं वो हमारे फैक्टर्स से मिलकर बनते हैं जो कि न्यूमेरिकल और एल्जेब्राइक फैक्टर्स होते हैं। इसके बाद हम चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ जो कि है लाइक एंड अनलाइक टर्म्स। अब लाइक टर्म्स क्या होते हैं? Like terms are terms which have the same algebraic factors, यानी उनके एल्जेब्राइक फैक्टर्स सेम होने चाहिए। एग्जाम्पल्स हैं आपके four x y and minus three x y. यहाँ पे आप देखेंगे x y x y same algebraic factors हैं, इसीलिए वो लाइक टर्म कहलाएगा। ऐसे ही two x y and six y x. Next हमारे पास आता है अनलाइक टर्म्स। अब unlike terms are terms which have different algebraic factors, यानी कि जो भी एल्जेब्राइक फैक्टर्स आपके होंगे वो डिफरेंट होने चाहिए। एग्जाम्पल्स हैं four x y and minus three x. आप देखेंगे एक का एल्जेब्राइक फैक्टर है एक्स वाई और दूसरे टर्म का एल्जेब्राइक फैक्टर है एक्स, तो क्योंकि एल्जेब्राइक फैक्टर्स मैच नहीं कर रहे हैं ये अनलाइक टर्म्स कहलाएंगे। अब कुछ सिंपल स्टेप्स हैं जिसका यूज़ करके बच्चे क्लास में इसको अच्छे से आंसर दे सकते हैं कि कौन सा टर्म लाइक है और कौन सा टर्म अनलाइक है। तो फर्स्ट स्टेप है the variables in the terms must be same.
एंड सेकेंड स्टेप है the degree और power of each variable in the terms must be same, यानी जो भी टर्म्स होंगी उसमें वेरिएबल्स सेम होने चाहिए। और सेकेंड पॉइंट है जो भी डिग्री या उसकी पावर होगी हर वेरिएबल की टर्म्स में वो भी सेम होने चाहिए। साथ ही साथ आपको ध्यान रखना है the numerical coefficients of the terms and the order in which the variables are multiplied in the terms does not matter. इसको समझने के लिए अगर आप ऊपर एक एग्जाम्पल है two x y and six y x, अब इसमें आप देखेंगे कि न्यूमेरिकल कोएफिशिएंट्स अलग-अलग है। एक टर्म का न्यूमेरिकल कोएफिशिएंट टू है और दूसरे टर्म का न्यूमेरिकल कोएफिशिएंट सिक्स है, लेकिन फिर भी ये लाइक है क्योंकि जो एल्जेब्राइक फैक्टर्स हैं वो दोनों सेम है, एक्स वाई है और वाई एक्स है। वाई एक्स को मैं एक्स वाई की तरह भी लिख सकता हूँ, इसीलिए दोनों लाइक टर्म्स कहलाएंगे।
जी, तो
अब नेक्स्ट, नेक्स्ट हम कॉन्सेप्ट को समझते हैं पॉलिनॉमियल्स क्या कहलाते हैं और उनके कौन-कौन से टाइप्स होते हैं। Polynomial is an algebraic expression with one और मोर टर्म्स, यानी एक ऐसा Algebraic Expression जिसमें एक या एक से ज़्यादा टर्म्स आ रहे हो। एक छोटा सा मिसकॉन्सेप्शन पॉलिनॉमियल के साथ जुड़ा हुआ है क्योंकि पॉली वर्ड को हम जनरली एसोसिएट करते हैं मैनी से, लेकिन Algebraic Expression के कॉन्टेक्स्ट में कोई भी ऐसा एक्सप्रेशन जिसमें वन या वन से ज़्यादा टर्म्स आएंगी वो भी पॉलिनॉमियल क्या कहलाता है। और इसी के स्पेसिफिक केसेस हैं मोनोमियल, बाइनोमियल और ट्राइनोमियल। तो मोनोमियल क्या होता है? एन Algebraic Expression है विथ ओनली वन टर्म, यानी ऐसा Algebraic Expression जिसमें सिर्फ एक टर्म होगा। एग्जाम्पल्स है seven x and five g. Second हम आते हैं बाइनोमियल पर। Binomial is an algebraic expression which contains two unlike terms. इसमें दो अनलाइक टर्म्स होंगे। अनलाइक टर्म्स आपको ध्यान रखना है, अनलाइक टर्म्स का मतलब है एल्जेब्राइक फैक्टर्स उनके सेम नहीं होने चाहिए, तभी वो बाइनोमियल कहलाएगा। एग्जाम्पल्स हैं x plus y and m minus five. फिर हम आते हैं ट्राइनोमियल पे। Trinomial is an algebraic expression which contains three unlike terms. यहाँ पर आपके पास ऐसा एक्सप्रेशन जिसमें थ्री अनलाइक टर्म्स होने चाहिए, एल्जेब्राइक फैक्टर्स यानी उनके सेम नहीं होने चाहिए। एग्जाम्पल्स हैं x plus y plus seven and m plus n plus ten.
Okay, तो सर अ, अगला जो प्रश्न मैं अ, मेरे जहन में आ रहा है, क्योंकि हम लोग इंक्लूसिव क्लासरूम में बैठ के बातें करेंगे, इंक्लूसिव क्लासरूम के स्टूडेंट्स के लिए भी बातें कर रहे हैं। How does a child can with visual impairment read and write algebraic expressions, अगर मैं इसकी बात करूं तो आप किस तरह से बच्चों को बताएंगे?
जी, इंक्लूसिव एजुकेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से जब हम सोचते हैं तो हमारी क्लास में ऐसे बच्चे भी होंगे जो देख नहीं पा रहे हैं, तो उनको हम कैसे Algebraic Expressions या मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट्स लिखना और पढ़ना सिखाते हैं, उसके लिए हमारे पास तीन मेथड्स हैं।
फर्स्ट मेथड है आपका ब्रेल, जिसमें आप नेमेथ ब्रेल कोड का यूज़ करके, जो कि हमने टैक्टाइल डायग्राम में देखा था, उसका यूज़ करके आप उनको Algebraic Expressions लिखना और पढ़ना सिखाते हैं। सेकेंड मेथड है आपका टेलर फ्रेम का यूज़ करके, जो मैं अभी आपको डेमोन्स्ट्रेट करके दिखाता हूँ कि कैसे एक बच्चा जो देख नहीं पाता है वो टेलर फ्रेम पे मैथ्स के Algebraic Expressions को लिख सकता है, पढ़ सकता है और समझ सकता है। तो हमने एक एक्सप्रेशन लिया है four x square minus three x Y और उसको टेलर फ्रेम पर लिखने की कोशिश की है। तो टेलर फ्रेम पे हम आ जाते हैं। टेलर फ्रेम वो डिवाइस है जिसका यूज़ करके बच्चे मैथ्स को पढ़ते हैं और समझते हैं टैक्टाइल मीडियम में। तो इसमें ऑक्टागोनल शेप्ड होल्स हैं जिसमें आप टाइप्स को पुट करते हैं। दो तरह के टाइप्स होते हैं, एक होता है टाइप ए जिसको आप एरिथमेटिक टाइप भी बोलते हैं, जिसके थ्रू आप नंबर्स और ऑपरेटर्स को डिनोट करते हैं। सेकंड होता है आपका टाइप बी, जिसको आप एल्जेब्राइक टाइप्स भी बोलते हैं, जिसका यूज़ करके आप वेरिएबल्स और डिफरेंट टाइप्स ऑफ ब्रैकेट्स को डिनोट करते हैं। तो इसके आज दोनों ही टाइप्स के मैं इनलार्ज मॉडल्स भी बना के लाया हूँ, जिसका यूज़ करके हम बच्चों को टेलर फ्रेम इंट्रोड्यूस करते हैं और धीरे-धीरे फिर टाइप्स पर शिफ्ट करते हैं। तो एक एक्सप्रेशन मैंने टेलर फ्रेम पे आज जल्दी से लिखा हुआ है, जो कि एक्सप्रेशन है, ये ब्रैकेट का साइन है। ब्रैकेट के लिए आप देखेंगे हम कौन से टाइप यूज़ करते हैं। हमें टाइप यूज़ करना होता है बी, और टाइप बी को, ये टाइप बी का टाइप है और उसमें रेस शेप है ये वाला। इसको अगर आप ऐसे ओरिएंट करके, यानी ऐसे अगर आप टेलर फ्रेम में फिक्स करते हैं तो ये ब्रैकेट को डिनोट करता है। और कौन सा ब्रैकेट ये भी ध्यान रखना है, ये ओपनिंग ब्रैकेट या ओपनिंग पैरेंथेसिस को डिनोट करता है। नेक्स्ट हम देखते हैं लेटर फोर। लेटर फोर को डिनोट करने के लिए हमें टाइप ए चाहिए होता है, और टाइप ए को अगर आप ऐसे ओरिएंटेशन में रखते हैं, ये वाला फेस और ऐसे ओरिएंटेशन में रखते हैं, तो इसको हम फोर से डिनोट करते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं जो हमने लिखा है एक्स स्क्वायर। तो ये टेलर फ्रेम पे एक्स स्क्वायर लिखा हुआ है, एक्स लिखा है और ऊपर वाले सेल में हमने स्क्वायर लिखा है। तो उसको लिखने के लिए हमें एक्स का डिनोट करने के लिए हमें चाहिए होता है ऐसे, और उसके बाद टू को डिनोट किया है हमने दूसरे वाले टाइप का यूज़ करके। ऐसे पोजीशन में जब आप रखते हो तो ये आपका एक्स स्क्वायर बनता है। उसके बाद माइनस साइन है, माइनस साइन के लिए आपको टाइप वन चाहिए होता है, और उसको अगर आप ऐसे ओरिएंट करते हो, इस वाले फेस को ऊपर रखते हो तो आपका माइनस साइन आ जाता है। फिर उसके बाद थ्री है, थ्री के लिए आपको टाइप को ऐसे सेट करना है, टाइप ए को, और उसके बाद आपका एक्स है फिर से, तो आपको फिर से टाइप बी लेना है और उसको ऐसे ओरिएंट करना है। और उसके बाद आपका वाई है, वाई को ओरिएंट करने के लिए आपको फिर से टाइप बी ही लेना है और ऐसे सेट करना है, तो आपका ये वाई डिनोट करता है। और उसके बाद क्लोजिंग ब्रैकेट है, जिसको डिनोट करने के लिए फिर से हमें टाइप बी लेना है और ऐसे पोजीशन में रखना है। तो ये क्लोजिंग पैरेंथेसिस या ब्रैकेट हम कहते हैं। तो ये सेकेंड मेथड था जिसके थ्रू हम बच्चों को लिखना और पढ़ना Algebraic Expressions या simple mathematical expressions Taylor frame पे करा सकते हैं। थर्ड मेथड है जो कि बहुत रेलेवेंट और मुझे लगता है एक ट्रांसफॉर्मिंग मेथड है इंक्लूसिव एजुकेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, जो कि है कंप्यूटर्स का यूज़ करके आप एम एस वर्ड जो एक वर्ड प्रोसेसिंग एप्लीकेशन है उसके साथ अगर एक स्क्रीन रीडिंग सॉफ्टवेयर जो कि एन वी डी ए होता है हमारा नॉन विजुअल डेस्कटॉप एक्सेस, उसमें एक एड ऑन इंस्टॉल करना है आपको मैथकैट। ये दोनों इंस्टॉल करके जब आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के एक फ़ीचर को यूज़ करते हैं इक्वेशन एडिटर, इक्वेशन एडिटर के अंदर जब आप Algebraic Expressions को लिखेंगे तो आपका जो एन वी डी ए होता है मैथकैट के साथ उसको अच्छे से पढ़ता भी है और आपको समझ में भी आता है, आप लिखने में भी गड़बड़ नहीं करोगे। अगर आप कंप्यूटर पे वर्ड फाइल पे लिखते हो तो अपने टीचर्स को भी बहुत आसानी से प्रेजेंट कर सकते हो।
जी, Algebraic Expression ये टॉपिक है आज का मैथ्स क्लास सेवन के स्टूडेंट्स के लिए, और हमारे साथ एक्सपर्ट के रूप में जुड़े हैं सक्षम स्कूल नोएडा के साजिन केसी। और आपको अब तक उन्होंने समझाने का प्रयास किया कि Algebraic Expressions क्या होता है, इसके मेथड्स क्या होते हैं, कैसे आप फ्रेम कर सकते हैं और अनलाइक या लाइक एक्सप्रेशंस क्या होते हैं। सर, एक प्रश्न मैथ से जुड़ा मैं आपसे पूछना चाहूँगा जो एक बहुत ही कॉमन है और मुझे लगता है कि हर एक स्टूडेंट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनको मैथ बहुत आसान लगता है, मैथ में बहुत रुचि होती है, आनंद आता है मैथ्स पढ़ने या करने में, सॉल्व करने में। लेकिन कुछ ऐसे बच्चे होते हैं जिनको बहुत फोबिया होता है, मैथ्स का फोबिया होता है, डरते हैं, उनको डर लगता है मैथ्स से जुड़ा हुआ। तो आप कुछ ऐसे टिप्स स्टूडेंट्स को देना चाहेंगे कि अगर उनको मैथ्स से डर लगता है तो कैसे उससे बाहर निकलें, कैसे मैथ्स से वो दोस्ती करें और मैथ्स के कठिन-कठिन सवालों को कैसे वो आसानी से खेल खेल के खेल खेल में हल कर सकते हैं?
जी।
और उससे पहले मैं एक बार अपने दर्शकों को कहना चाहूँगा कि अगर आप हमें डीटीएच पर देख रहे हैं तो साथ ही साथ आप हमें यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, जहां आप प्रश्न पूछ सकते हैं। आपके मन में कुछ सवाल उठ रहे होंगे इस टॉपिक से जुड़े हुए, तो आप हमसे कुछ सवाल भी पूछ सकते हैं और हमारे एक्सपर्ट उसका जवाब देंगे। और इसके अलावा टेलीफोन नंबर आपको मैंने पहले ही बताया था जो है double eight double zero double four zero double five nine, इस पर भी आप अपनी क्वेरीज या प्रतिक्रियाएँ हम तक पोस्ट कर सकते हैं। ईमेल एड्रेस भी आपको हमने बता रखा है जो है D T H dot class seven at the rate C I E T dot N I C dot I N. तो अब आपके मन में या आपके बच्चों के मन में कुछ प्रश्न है, पेरेंट्स अगर देख रहे हैं, टीचर अगर देख रहे हैं, उनके स्टूडेंट्स के लिए कुछ क्वेरीज हैं तो वो पोस्ट कर सकते हैं। हमारे सर आज जो स्टूडियो में मौजूद हैं उनकी क्वेरीज को एड्रेस करने की कोशिश करेंगे। सर, मैंने जो सवाल पूछा था कि मैथ फोबिया से बच्चों को, स्टूडेंट्स को, पेरेंट्स या टीचर्स कैसे उनको बाहर निकालें या बच्चे खुद उस फोबिया से कैसे बाहर निकलें?
जी, आपने बिल्कुल सही कहा। जब हम भी बहुत छोटे थे, जब मैथ्स पढ़ते थे तो हम भी कुछ भागते थे मैथ्स से स्टार्टिंग में इनिशियली, लेकिन जैसे जैसे उसमें इंटरेस्ट आने लगा तो हमारा उसके प्रति जो आउटलुक था वो चेंज हुआ और हम उसके तरफ जाने लगे। तो मैथ्स फोबिया को हटाने के लिए कुछ टिप्स हैं हमारे पास, वो मैं आपको जल्दी से एक बार डिस्कस कर लेता हूँ। तो सबसे पहले जब भी कोई मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट आप पढ़ाना शुरू करते हैं तो उसका रेलेवेंस ज़रूर क्लास में बच्चों के साथ डिस्कस करें। आपको ज़रूरी है ये बताना कि उस टॉपिक का हम रियल लाइफ में कहाँ यूज़ करते हैं, क्यों उसकी ज़रूरत पड़ी। तो वाई वाला जो पॉइंट है आपको हैंडल करना है। उसका इंपॉर्टेंस जैसे ही आप क्लास में एक्सप्रेस कर देते हैं तो बच्चों का एक कनेक्ट बन जाता है, वो कंटेंट या कॉन्सेप्ट उनके लिए मीनिंगफुल बन जाता है। फिर हमारा टीचिंग प्रिंसिपल को आपको ध्यान रखना है, सिंपल टू कॉम्प्लेक्स पे जाना है, यानी नोन से आप अननोन की तरफ जाएंगे। जो बच्चे को पहले से आता है उसको समझाते हुए आप जो उनको नया सिखाना चाहते हैं उसकी तरफ आप जाएंगे। इससे क्या होता है, बच्चे का कॉन्फिडेंस लेवल बना रहता है। अगर आप जल्दी से उसको कुछ ऐसा सिखा देंगे जो उसको नहीं आता है तो कॉन्फिडेंस लेवल डाउन हो जाता है। तो सबसे पहले उसको जो आता है उसी को बिल्ड करते हुए आपको आगे जाना है। सेकंड, आप थर्ड आपका पॉइंट है कि आपको कॉन्सेप्चुअल बिल्डिंग पे, जो कॉन्सेप्ट है उसको बिल्ड करने पे ध्यान देना है, प्रोसीजर्स पे फिर नेक्स्ट मूव ऑफ करना है। और कॉन्सेप्ट को समझाने के लिए आप जितना अच्छा टीएलएम बना सकते हैं वो टीएलएम बना के ले जाएं, जिससे बच्चे का एक इंटरेस्ट भी जनरेट होता है और वो कॉन्सेप्ट उसको हमेशा याद रहेगा। और मैथ्स एक लैंग्वेज की तरह है तो प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट है, तो बच्चों को आप क्लास में टाइम ज़रूर दीजिए। स्टार्टिंग में जब भी वो कोई कॉन्सेप्ट सीखेगा तो उसको अच्छा खासा टाइम उसको समझने के लिए दीजिए और उसको प्रैक्टिस करने के लिए भी दीजिए। और इसी सारे प्रोसेस को आपको इंटरेस्टिंग बनाने के लिए आपको गेम्स, रिडल्स और एक्टिविटीज़ अपने क्लास में इनकॉर्पोरेट करने पड़ेंगे। जैसे हमने एक छोटा सा गेम खेला, लेकिन उस गेम का आप देखोगे एडवांटेज बहुत सारे हैं। जो कॉन्सेप्ट बच्चों के मन में गेम्स या रिडल्स और एक्टिविटीज़ के थ्रू डेवलप होता है वो बहुत स्ट्रांग होता है। ऐसे ही आप जो भी मैथमेटिकल कॉन्सेप्ट आप पढ़ा रहे हैं उससे related stories, unsolved mysteries, historical events को भी क्लास में बच्चों के साथ डिस्कस करिए। तो इससे क्या होता है, जिस बच्चे का हिस्ट्री में इंटरेस्ट होगा उसका भी ध्यान इनडायरेक्टली मैथ्स की तरफ आता है। तो हम यूज़ कर रहे हैं जो बच्चे को अच्छा लगता है उसका यूज़ करके मैथ्स में उसका इंटरेस्ट जनरेट करने की कोशिश कर सकते हैं। तो ये कुछ सिंपल स्टेप्स हैं जिसका यूज़ करके हम बच्चे के मन में मैथ्स का जो आउटलुक है वो धीरे-धीरे चेंज कर सकते हैं।
जी, ये तो रहा कि ये सजेशन जो आपने दिए कहीं ना कहीं ये टीचर्स के लिए बहुत काम का है और टीचर्स कई बार आ, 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 कह सकते हैं क्लासरूम में फ़ाइट करते हैं कि बच्चों को कैसे वो समझाएं। बच्चों के मन को समझना बहुत ज़रूरी है कि वो किस तरह से मैथ्स के किसी हल सवाल को आ, समझ रहा है। कोई बच्चा आसानी से समझ रहा है, कोई बच्चा नहीं समझ रहा है। तो जो सर ने टिप्स दिए वो कहीं ना कहीं टीचर्स के लिए बहुत काम के हैं और वो स्टूडेंट्स के लिए बहुत काम के हैं। सर, हमने ओवरऑल बात की मैथ्स फोबिया की, लेकिन अलजेब्रा के जिस टॉपिक की आज हमने चर्चा की Algebraic Expressions की। अलजेब्रा पढ़ना क्यों ज़रूरी है बच्चों के लिए, रियल लाइफ से उसका क्या रिलेवेंस है?
जी, हमने देखा कि अलजेब्रा हम स्टार्टिंग हमने किया था Algebraic Expression के इम्पोर्टेंस के साथ। हमने बताया था कि Algebraic Expressions हम क्या करते हैं, जब भी कोई चीज़ हमें नहीं पता होती है तो उसको समझने के लिए हम Algebraic Expressions का यूज़ करते हैं और जो भी कॉन्सेप्ट होता है उसको समझाते हैं। साथ ही साथ जो उसके रियल लाइफ यूटिलिटीज़ हैं, कहाँ कहाँ वो रियल लाइफ में यूज़ होता है। जैसे हमने दो केसेस देखे थे, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मेडिसिन में, ऐसे ही बहुत सारे केसेस हैं, उनको भी हम समझ सकते हैं और ऐसे आपको करना पड़ता है।
जी, और चलते चलते अब कीवर्ड्स आज, आज की क्लास का अपने बच्चों से आप शेयर करें तो अच्छा रहेगा, उनके लिए समझना आसान रहेगा।
जी, फर्स्ट कीवर्ड है आपका वेरिएबल,
जी,
सेकंड कीवर्ड है आपका कांस्टेंट और थर्ड कीवर्ड है आपका एक्सप्रेशन।
चलिए, तो बच्चों को आ, आखिर में कुछ आप सजेस्ट करना चाहेंगे होमवर्क के ज़रिए कि वो किस तरह से प्रैक्टिस करके इस Algebraic Expression टॉपिक को समझ सकें?
जी, आज के लिए हमने होमवर्क भी प्रिपेयर किया है, तो इसमें आपको बच्चों तीन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है। क्वेश्चन नंबर वन है identify the factors in the following Algebraic Expressions. A है seven x plus two y, B है आपके पास minus four A B plus seven C D. आपको Algebraic Expression पढ़कर उनके फैक्टर्स को आइडेंटिफाई करना है। सेकंड क्वेश्चन है state whether the following pairs of terms are like और अनलाइक। आपको दो टर्म्स दी गई हैं, पेयर्स हैं, आपको आइडेंटिफाई करना है कौन सा लाइक है कौन सा अनलाइक है। ए पार्ट है two and twenty, B part है fourteen x y and forty two y x. Question number three आपके पास है describe the following terms with the help of an example. आपको तीन टर्म्स दिए गए हैं, उनको आपको डिफाइन करना है with the help of an example. इसी के साथ साथ हमारे पास मॉडिफाइड होमवर्क भी है, जिसमें हमने क्वेश्चन नंबर वन को चूज द करेक्ट ऑप्शन में कन्वर्ट कर दिया है। सेकंड क्वेश्चन को हमने ट्रू और फॉल्स में कनेक्ट कर दिया है और थर्ड क्वेश्चन को हमने मैच द फॉलोइंग में कन्वर्ट कर दिया है।
Thank you so much sir, आज आप हमारे साथ जुड़े, हमारे स्टूडियो में आए और हमारे स्टूडेंट्स को Algebraic Expressions के बारे में इतनी डिटेल में जानकारी दी। आज का ये सत्र था क्लास सेवेंथ के स्टूडेंट्स के लिए और हम thank you कहना चाहेंगे निर्भय कुमार मल को भी, जो विजुअली इम्पेयर्ड या, या विशेष आवश्यकता वाले बच्चों के लिए साइन लैंग्वेज के माध्यम से आज के सत्र को समझा रहे थे। और इसके साथ ही हम चाहेंगे आपसे अनुमति इस कार्यक्रम को संपन्न करने की, सत्र को यहीं समाप्त करने की, लेकिन जिन बच्चों ने, जिन छात्रों ने अब तक पाठ्यपुस्तकें NCERT की नहीं खरीदी हैं, उनके लिए एक ज़रूरी सूचना देना ज़रूरी है, क्योंकि नई पाठ्यपुस्तकें काफ़ी कुछ बदलाव लेकर आ रही हैं। तो कहाँ से ले सकते हैं पुस्तकें, ये आपको बता दें। सेल्स काउंटर्स अवेलेबल हैं देश के अलग-अलग हिस्सों में, दिल्ली, कोलकाता और गुवाहाटी, बेंगलुरु, अहमदाबाद में। सेल्स काउंटर्स सातों दिन खुले रहते हैं। छुट्टी वाले दिन भी आप इन सेल्स काउंटर्स से आप अपनी पुस्तकें खरीद सकते हैं। समय सुबह साढ़े नौ बजे से शाम छः बजे के बीच होता है। इसके साथ साथ ई दीक्षा पाठशाला और की वेबसाइट और एप्लीकेशंस के माध्यम से सॉफ्ट कॉपी डाउनलोड कर सकते हैं, जो पीडीएफ वर्जन होता है, जिसका प्रिंट आउट लेकर आप बुक फॉर्म में अपने पास रख सकते हैं या मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप और टैबलेट पर उसे पढ़ सकते हैं। साथ ही साथ आप ऑनलाइन ऑर्डर भी कर सकते हैं N C E R T books dot N C E R T dot G O V dot I N के माध्यम से, जो फ्री ऑफ कॉस्ट आपके घर पर उपलब्ध हो जाएंगी। तो इसी सूचना के साथ आज का सत्र यहीं समाप्त करने की दीजिए अनुमति, लेकिन बने रहिए ई विद्या प्लेटफॉर्म के साथ। धन्यवाद।